नवरात्रि में घर ले आए पाँच में से कोई एक चीज़, घर सदा पैसों से भरा रहेगा। दोस्तों, हमारे प्राचीन शास्त्रों में ऋतु और त्योहारों को बहुत ही अधिक महत्व दिया गया है, क्योंकि इन दिनों में ब्रह्मांड में व्याप्त सकारात्मक ऊर्जाओं का प्रभाव अधिक मात्रा में होता है। त्योहारों के मौके पर हर तरफ प्रसन्नता का वातावरण होता है। इसके पीछे का कारण होता है पारलौकिक शक्तियाँ। इन दिनों में की गई पूजा पाठ, मंत्र उच्चारण का अधिक फल मनुष्य को प्राप्त होता है। हमारे पंचांग में उल्लेखित की गई सभी महत्वपूर्ण तिथियों पर वास्तुशास्त्र के उपायों को करने से हम सुख समृद्धि की प्राप्ति कर सकते हैं। वास्तुशास्त्र में नवरात्रि के नौ दिनों को बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है। नए वर्ष के आरंभ होते ही चैत्र नवरात्रि का उत्सव मनाया जाता है। इन नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ अलग अलग रूपों की पूजा की जाती है। ये नौ दिन शास्त्र की दृष्टि से बहुत ही खास माने गए हैं। यदि आप नवरात्रि का व्रत धारण करके विधि विधान से माँ की पूजा आराधना करते हैं तो आपको अवश्य ही मनवांछित फल की प्राप्ति होगी। वास्तुशास्त्र में पाँच ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में बताया गया है। यदि आप नवरात्रि में इन चीज़ों को अपने घर पर लेकर आते हैं तो आपकी आर्थिक स्थिति और भी अधिक मजबूत होगी। धन प्राप्ति के कई अवसर प्राप्त होंगे और माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहेगी। इन चीज़ों का संबंध साक्षात धन की देवी माँ लक्ष्मी जी से है। इन्हें घर पर लाने से इनके साथ माँ लक्ष्मी भी आपके घर में प्रवेश करती हैं और आपकी झोली खुशियों से भर देती हैं। अगर आपको माँ लक्ष्मी जी पर सच्ची श्रद्धा है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। माँ आपकी हर मनोकामना को अवश्य पूर्ण करेंगी। नए वर्ष आरंभ से पहले ही आपने अपने घर की साफ सफाई अवश्य ही की होगी, इससे में इसमें कोई शंका नहीं है। वास्तुशास्त्र के अनुसार स्वच्छता को सबसे अधिक महत्व दिया गया है, क्योंकि जहाँ पर स्वच्छता होती है वहाँ पर माँ लक्ष्मी जी का वास होता है, आगमन होता है। यह हम भली भांति जानते हैं कि आप नवरात्रि के नौ दिन घर के नमक पानी से पोछा अवश्य लगाते होंगे। इससे आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जाएं नष्ट हो जाती है और परिवार में सुख शांति बनी रहती है। साथ ही साथ आप नवरात्रि के दौरान माँ की पूजा आराधना करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ते होंगे, क्योंकि माँ की पूजा आराधना करना, माँ को दीपक जलाना विशेष फलकारी माना जाता है। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि नवरात्रि के समय में ऐसी कौन सी ये पांच वस्तुएं हैं, या इनमें से कोई भी एक चीज़ अगर आप अपने घर लेकर आते हैं तो माता लक्ष्मी जी आपकी झोली खुशियों से भर देंगी।
तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है मोर का पंख। मोर का पंख बहुत ही शुभ माना जाता है। मोर के पंख को पवित्रता का सूचक माना जाता है। ये भगवान श्री कृष्ण जी को बहुत ही प्रिय है। मोर का पंख ज़रूर लेकर आए नवरात्रि के समय में और इसे पूजा स्थान पर रख दें। इससे आपके घर में सदैव धन की आगमन बढ़ती रहेगी, धन के स्रोत बने रहेंगे, कभी भी धन की कमी नहीं होगी। धन में वृद्धि, वैभव, सुख शांति हमेशा बने रहेगा और कभी भी धन में कमी देखने को नहीं मिलेगी। दोस्तों, नवरात्रि के समय में मोर पंख लाने से घर में सुख समृद्धि बढ़ी रहती है। दोस्तों, अगला चीज़ है चांदी का सिक्का। माँ लक्ष्मी जी और गणेश भगवान की सिक्का जरूर आप नवरात्रि के समय में लेकर आएँ और इसे लेकर आएँ और इसे पूजा स्थान पर रख दें। इससे आपका धन बढ़ता चला जाएगा और डेली एक दीपक और पूजा आराधना करें। दोस्तों, इससे माँ लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न होती हैं और आपके पीछे पीछे आपके घर तक आ जाती हैं। इसलिए नवरात्रि के समय में चांदी का सिक्का जिसमें भगवान गणेश और माता लक्ष्मी जी की तस्वीर हो, जरूर लेकर आएँ। दोस्तों, अगली चीज़ है यानी कि जो लेकर आना है आपको धनिया। धनिया जरूर लेकर आएँ। धनिया लाने से घर में सुख समृद्धि वैभव का वास होता है, कभी भी धन की कमी नहीं होती है। घर में सुख शांति का अभाव सदैव रहता है और घर में माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। धनिया माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, तो एक मुट्ठी धनिया जरूर आप नवरात्रि के समय में लेकर आएँ। इससे आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। चौथी चीज़ है कौड़ी। कौड़ी माता लक्ष्मी जी को बहुत प्रिय है, इसलिए नवरात्रि के समय में आप कौड़ी जरूर लेकर आएँ। कौड़ी से आपके घर में सुख शांति हमेशा बनी रहेगी। या फिर आप कमल गट्टे का बीज भी लेकर आ सकते हैं। कौड़ी नहीं मिलती तो कमल गट्टे का बीज माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है, तो नवरात्रि के समय में आप कमल गट्टे का बीज जरूर लेकर आएँ। अगली चीज़ है दोस्तों, बता दें जो आपको लेकर आना है वो है यहाँ पर एक सात दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर। सात घोड़े की दौड़ती हुई तस्वीर लेकर घर में आने से माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसती है, कभी भी धन की कमी नहीं होती। या फिर आप चाहें तो माँ लक्ष्मी के चरण पादुका भी लेकर आ सकते हैं। इससे भी आपके घर में धन, वैभव, सुख समृद्धि की कृपा हमेशा बनी रहेगी। घर में कभी भी धन का अभाव नहीं होगा। आप नवरात्रि के समय में एक शंख जरूर लेकर आएँ। शंख में शंख को लेकर आते हैं, पूजा स्थान पर रखते हैं तो धन की कमी नहीं होती। माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसती है और घर में सुख समृद्धि का वास सदैव बना रहता है। जी हाँ दोस्तों, गोमती चक्र नवरात्रि के समय में जरूर लेकर आएँ, इससे भी माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। तो दोस्तों, ये चीज़ें जरूर लेकर आएँ या इनमें से कोई एक चीज़ भी लेकर आते हैं तो कभी भी धन की कमी नहीं होगी, माँ लक्ष्मी कृपा सदैव बरसेगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।